Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 12 फरवरी 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनाकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य ने नॉलेज मिशन शुरू किया है, तो इसका सही जवाब था केरला। और आपका दूसरा क्वेश्चन था कि कौन सा देश मंगल पर पहुंचने वाला पहला अरब देश बन गया है, तो इसका सही जवाब था संयुक्त अरब अमीरात। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। किस राज्य सरकार ने कोविड नाइनटीन वॉरियर मेमोरियल के निर्माण की घोषणा की है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी ओडिशा। तो ओडिशा के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग ने भुवनेश्वर के बीजू पटनायक पार्क में एक कोविड नाइनटीन वॉरियर मेमोरियल के निर्माण की घोषणा की है। यह कोविड नाइनटीन वॉरियर्स द्वारा दिए गए बलिदान और सेवा को सम्मान देने के लिए किया जाएगा। इस वर्ष स्वतंत्रता दिवस पर प्रस्तावित स्मारक का उद्घाटन किया जाएगा। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो हाल ही में किस राज्य ने मो जंगल और know your forest land mobile app launch किए हैं, तो इसका सही जवाब है ओडिशा। बात करें यहाँ पर ओडिशा की तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है सन टेम्पल कोणार्क, डैम्स और रिवर्स में आता है हीराकुंड डैम महानदी और Indravati dam Indravati. National parks में आता है भितरकनिका नेशनल पार्क और Simlipal national park. Famous lakes में आता है चिलिका लेक। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल और चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक। अगला क्वेश्चन देखो, golden sparrow international film festival 2021 में किस फिल्म ने 4 पुरस्कार जीते हैं, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी सीजो। तो असम बोडो भाषा की फिल्म सीजो को golden sparrow international film festival 2021 में 4 पुरस्कार मिले हैं। इस फिल्म ने भारतीय फीचर फिल्म श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक यानी बेस्ट डायरेक्टर, सर्वश्रेष्ठ पदार्पण फिल्मकार यानी बेस्ट डेब्यू फिल्म मेकर, सर्वश्रेष्ठ पटकथा लेखक यानी बेस्ट स्क्रीन प्ले राइटर और विशेष जूरी पुरस्कार यानी स्पेशल जूरी अवार्ड जीता है। फिल्म 2021 के अंत तक रिलीज होगी। Golden sparrow international film festival 2021 का आयोजन तमिलनाडु में किया गया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो पहला बोडोलैंड प्रादेशिक क्षेत्र समझौता दिवस किस राज्य में मनाया गया है, तो इसका सही जवाब था असम, 24 जनवरी से 27 जनवरी 2021।
बात करें यहाँ पर असम की तो इसकी फोक डांस में आता है Bihu, UNESCO world heritage sites में आता है Kaziranga national park. National parks में आता है Kaziranga national park, Manas national park, Rajiv Gandhi national park, Orang national park और डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। असम की कैपिटल है डिस्पुर, गवर्नर है जगदीश मुखी और चीफ मिनिस्टर है सर्बानंदा सोनोवाल। अगला क्वेश्चन देखो, किस देश की नौसेना ने सबसे बड़ा युद्ध खेल theatre level operational readiness exercise TROPEX आयोजित किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, भारत। तो नौसेना का सबसे बड़ा युद्ध खेल द्विवार्षिक थिएटर स्तर परिचालन तत्परता अभ्यास ट्रॉपेक्स 21 ने सभी परिचालन इकाइयों के साथ साथ सेना, वायुसेना और तटरक्षक बल की भागीदारी के साथ हथियार कार्य चरण पूरा किया है। जनवरी की शुरुआत में शुरू हुआ अभ्यास फरवरी तीसरे सप्ताह में समाप्त होगा। इस अभ्यास का उद्देश्य जटिल बहुआयामी परिदृश्य यानी कॉम्प्लेक्स मल्टी डायमेंशनल लैंडस्केप में मुकाबला तत्परता का परीक्षण करना है और नौसेना की आक्रामक रक्षा क्षमताओं को मान्य करना, समुद्री क्षेत्र में राष्ट्र हितों की रक्षा करना और आईओआर यानी इंडियन ओशन रीजन में स्थिरता और शांति को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 11 फरवरी। तो 11 फरवरी 2021 को विज्ञान सभा में महिलाओं और लड़कियों का छठा अंतर्राष्ट्रीय दिवस संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में आयोजित किया गया था। 2021 की थीम है women scientist at the forefront of the fight against COVID 19। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2015 में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में महिलाओं और लड़कियों द्वारा निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका को मान्यता देने के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंतर्राष्ट्रीय दिवस को एक प्रस्ताव पारित करके तय किया। इसका उद्देश्य साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में लैंगिक समानता को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the terrible horrible very bad good news नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मेघना पंत। तो पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया को पुरस्कार विजेता लेखक, पत्रकार और वक्ता मेघना पंत द्वारा एक नए उपन्यास के अधिग्रहण की घोषणा करने पर गर्व है। The terrible horrible very bad good news शीर्षक वाली किताब एक छोटे शहर की महिला लाड़ू के बारे में है। पुस्तक को अप्रैल 2021 में रिलीज किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, राष्ट्रीय चयन ट्रायल यानी नेशनल सिलेक्शन ट्रायल्स के पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल जीतने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Divyansh Singh Panwar. तो टोक्यो ओलंपिक कोटा धारक यानी कोटा होल्डर दिव्यांश सिंह पंवार ने राष्ट्रीय चयन ट्रायल के पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल टी फोर प्रतियोगिता जीतने के लिए 253.1 के स्कोर के साथ नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। सौरभ चौधरी पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल, चिंकी यादव महिलाओं की 25 मीटर एयर पिस्टल और तेजस्विनी सावंत ने अपने अपने इवेंट में शीर्ष स्थान का दावा किया। दिव्यांश ने एक अन्य टोक्यो कोटा धारक ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर से फाइनल जीता। अगला क्वेश्चन है, ऑस्कर के लिए लाइव एक्शन शॉर्ट फ़िल्म श्रेणी के तहत किस भारतीय फ़िल्म को नामांकित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, बिट्टू। तो भारत आधिकारिक तौर पर सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फ़िल्म की दौड़ से बाहर हो गया है। मलयालम फ़िल्म जलीकट्टू, जो लीजो जॉस पेलिसरसरन द्वारा निर्देशित थी, यह इस श्रेणी में ऑस्कर के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि थी। करिश्मा देव दुबे के निर्देशन में Bittu live action short film श्रेणी के तहत नामांकित की गई। फ़िल्म सच्ची घटना पर आधारित है। यह माओवादी नामक एक छोटी कहानी पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखो, विश्व दलहन दिवस 2021 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number C, love pulses for a healthy diet and planet. तो दालों के पोषण मूल्य के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम है love pulses for a healthy diet and planet. संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2019 में 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस के रूप में अपनाया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2016 को अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष घोषित किया था। अगला क्वेश्चन देखो, आरबीआई की वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2021 यानी फाइनेंशियल लिटरेसी वीक 2021 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number D, credit discipline and credit for formal institutions. तो भारतीय रिजर्व बैंक ने वित्तीय अनुशासन और औपचारिक संस्थानों से ऋण विषय पर वित्तीय साक्षरता सप्ताह का शुभारंभ किया है। राष्ट्रव्यापी अभियान यानी नेशन वाइड कैंपेन के एक भाग के रूप में भारतीय रिजर्व बैंक वित्तीय शिक्षा का प्रचार करने के लिए 8 फरवरी 2021 से 12 फरवरी 2021 तक वित्तीय साक्षरता सप्ताह का अवलोकन कर रहा है। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई 2016 से हर साल वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन करता है ताकि देश भर में किसी विशेष विषय पर वित्तीय शिक्षा संदेशों का प्रचार किया जा सके। अगला क्वेश्चन देखो, भारतीय नौसेना ने नौसेना इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के क्षेत्र में किस संस्थान के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है option number B, IIT Delhi. तो भारतीय नौसेना और आईआईटी दिल्ली ने नौसेना इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के पानी के नीचे के क्षेत्र में अनुसंधान पर एक समझौता ज्ञापन यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। आईआईटी दिल्ली में centre for applied research in electronics यानी केयर द्वारा पानी के नीचे इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में नौसेना के लिए तकनीकों का विकास किया गया है। आईआईटी दिल्ली में किए गए शोध ने भारतीय नौसेना द्वारा किए गए तकनीकी विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। प्रधानमंत्री मोदी के आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण के अनुसार भारतीय नौसेना आईआईटी दिल्ली के माध्यम से प्रमुख प्रौद्योगिकी संचालित परियोजनाओं के विकास पर प्रयास करती है।
बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो कोविड 19 वॉरियर मेमोरियल ओडिशा में बनाया जाएगा। Golden Sparrow International Film Festival 2021 में सीजो ने चार अवार्ड जीते हैं। Largest war game Tropics India ने कंडक्ट किया है। International Day of Women and Girls in Science February 11 को मनाया जाता है। The Terrible Horrible Very Bad Good News book मेघना पंत ने लिखी है। Men's 10 metre air rifle event में वर्ल्ड रिकॉर्ड दिव्यांश सिंह पवार ने बनाया है। ऑस्कर में लाइव एक्शन शॉर्ट फ़िल्म के लिए बिट्टू को नॉमिनेट किया गया है। वर्ल्ड पल्सेस डे 2021 की थीम है Love Pulses for a healthy diet and planet. RBI financial literacy week की थीम है credit discipline and credit from formal institutions. और इंडियन नेवी ने आईआईटी दिल्ली के साथ एक एमओयू साइन किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन की क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कोविड 19 वॉरियर मेमोरियल के निर्माण की घोषणा की है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.